जय हिंद। आज के इस वीडियो में आ, बताएँगे कि ssc cgl का जो मिशन बनाते हैं, ठीक है, तो वो मिशन में रूटीन क्या क्या हम पर्सनली देखते हैं और उस पर चलते हैं, तो ठीक है, ये मिशन ssc cgl है, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम डेली, हमारा रूटीन है डेली, ये हमारा रूटीन है, ठीक है, और आप अपने हिसाब से जो आपको अच्छा लगे वही रूटीन बनाइएगा, बट फॉर्मेट मैंने बता दे रहा हूँ और उसी फॉर्मेट पे आपको भी बनाना है, ठीक है। तो मेरा डेली का रूटीन क्या है, ये time table है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करते हैं हम कि हम तो जागते हैं पाँच बजे से पहले पहले, लेकिन हम पाँच बजे का ही डाले हैं क्योंकि फ्रेश वगैरह होने होते हैं तो उसमें टाइम लगता है, तो पाँच बजे जागते हैं, ठीक है, पाँच से छः बजे, मतलब छः बजे तक, मतलब एक घंटा हमारा क्या होता है, रनिंग होता है। रनिंग में हम लोग कहीं आसपास में या फिर अगर टाइम के अकॉर्डिंग वहाँ पर छत वगैरह पर कहीं पर भी घूम लेते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर हमारा पाँच से छः बजे तक क्या होता है, हमारा रनिंग कर, करते हैं हम, ठीक है। फिर उसके बाद आता है सात से आठ, सात से आठ क्या करते हैं, सात से आठ हम कोचिंग करते हैं, ठीक है। सात से आठ तक कोचिंग किया जाता है। फिर उसके बाद ग्यारह से लेकर के दो बजे तक, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिए, ग्यारह से दो बजे तक पर्सनली मैथ का रीजनिंग चलता है। यहाँ पर रीजनिंग पढ़ने में भी बहुत मज़ा आता है। आप यूट्यूब पर भी कोई अदर चैनल मैथ, मैथ के लिए रीजनिंग देख सकते हैं, या फिर ऑफलाइन में आपके आसपास में जो हो तो टीचर, तो उनसे भी पढ़ सकते हैं ssc cgl के लिए, क्योंकि मिशन 2023 है, हमको इसमें क्रैक करना ही करना है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपने कोई भी टाइम हो अपने अकॉर्डिंग टाइम सेट कर लिया, क्योंकि सबका time table अलग अलग होता है, क्योंकि वो अपने हिसाब से प्लान करता है टाइम का, ठीक है। तो उसमें मैथ और रीजनिंग ये बहुत ज़रूरी होता है, मैथ रीजनिंग और को यहाँ पर पढ़ लीजिए ग्यारह से लेकर के दो बजे तक। फिर उसके बाद आता है तीन बजे से लेकर के साढ़े चार बजे तक। तीन से साढ़े चार तक क्या करता है आप करना है आपको ओनली इंग्लिश। आप इंग्लिश में रीडिंग पर भी थोड़ा सा ध्यान देना, राइटिंग पर भी थोड़ा सा ध्यान देना, फिर उसके बाद फिर स्पीकिंग पर भी थोड़ा सा ध्यान देना और ग्रामेटिकल पोर्शन पे ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि ग्रामेटिकल पोर्शन से आपको वही क्वेश्चन पूछा जाएगा ssc cgl में। इसमें भी ज़्यादा 25 के एवरेज में नंबर पूछा जाएगा, तो ग्रामेटिकल पोर्शन से हमेशा याद रखिए उस पर फुल फोकस डालिएगा, ठीक है। फिर आता है यहाँ पर चार बजे से सात बजे तक। अब इतने, इतना टाइम में क्या करते हैं भाई, तो इतना टाइम में आपको जो अच्छा लगे चार से सात बजे तक के बीच में आपको कैरम आता है, कैरम खेलिए, क्रिकेट खेलिए, आपको जो अच्छा लगे कबड्डी खेलिए, जो भी आपके इन्वायरमेंट के आपके आसपास के अकॉर्डिंग जो आपके आसपास में जो बंदा हो उसी के हिसाब से चार बजे से सात बजे तक जो एक्स वाई जेड जो आपको अच्छा लगे वो खेलिए, ठीक है। फिर आता है आठ बजे से और दस बजे का टाइम। आठ बजे से दस बजे तक क्या करना आपको, सिर्फ और सिर्फ जनरल स्टडीज करना है, ठीक है, जो हम इस चैनल पे भी अपलोड करेंगे जनरल स्टडी का वीडियो, ठीक है, क्योंकि मेरा ये फेवरेट सब्जेक्ट रहा है तो जनरल स्टडी का। और इसके बाद जितना भी चीज़ हम इसमें बताए हैं time table का, ठीक है, तो ये आप लोग जो देखिए इस फॉर्मेट पर बनाइए, ठीक है, अपने फॉर्मेट के अनुसार बनाइए और time table अपना रखिए, क्योंकि ये मेरा पर्सनली time table है, तो आपने ये आ, हम अपना बनाए time table, तो आपको जो time table अच्छा लगे वही time table बनाए, ये ना कि हम बता दिए इसको कॉपी कर लिए, नहीं। अब अपने time table के अकॉर्डिंग कि आप क्या बजे सोते हैं, आप क्या बजे जागते हैं, आप क्या कितना बजे क्या क्या चीज़ करते हैं, वो पहले देख लीजिए एक बार, ठीक है। अब जब वो चीज़ देख लिए तो उसके बाद क्या करना है, आपको ये देखना है, ये फॉर्मेट देखना है, फिर इसी फॉर्मेट के अकॉर्डिंग आप अपना काम करना है। और हाँ, ssc cgl में आप जो भी से जो भी डिपार्टमेंट चाहते हैं उस डिपार्टमेंट से अकॉर्डिंग जो बैक में एग्जाम क्रैक कर चुका है उसका जो प्रीवियस फोटो लगाइए, अपना भी फोटो लगाइए और मतलब थोड़ा सा मोटिवेशनल अंदर से पैदा कीजिए और जुनून के साथ पढ़िए। ये ये समझिए कि हमको कुछ अचीव करना है, ये नहीं समझिए टाइम पास यार मत करो बॉस। तो टाइम पास के लिए कुछ ही नहीं। हमारे गाँव घर में जो है ना डॉक्टर आता है तो डॉक्टर का क्या स्ट्रेटेजी है पता है, एक डॉक्टर आएगा तो वो पाँच सौ रुपया बिल बनाएगा, अरे मतलब एक से दो दिन में वो ठीक हो जाता है मरीज, जो अच्छा दवाई देता है, अच्छा सुई देता है, ठीक है। और एक डॉक्टर क्या करेगा, वही चीज को करेगा लेकिन तीन दिन दौड़ के आएगा और डेढ़ डेढ़ सौ रुपया तीन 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 दिन करके लेता है। तो वो टाइम पास डॉक्टर है, तो टाइम पास डॉक्टर से भी बचना और टाइम पास स्टूडेंट से भी बचना है, ठीक है। तो इसीलिए क्या कीजिएगा ना आप कि वहाँ पे आप काम कर लीजिएगा, ठीक है, और जो time table है उसको फॉलो करिए। जय हिंद।